हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorials में। दोस्तों आज हम सभी पढ़ेंगे भारत के प्रमुख बंदरगाहों के बारे में, कौन सा बंदरगाह कहाँ स्थित है और उसकी क्या विशेषता है, इन सभी के बारे में विस्तार से आज पढ़ेंगे। चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक बंदरगाह से संबंधित। ठीक, तो जो पहला बंदरगाह है हमारा वो है मुंबई। ठीक है, मुंबई बंदरगाह के बारे में जानते हैं। तो यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है जो कहाँ पे स्थित है? मुंबई में स्थित है। जो मुंबई बंदरगाह है ये एक प्राकृतिक बंदरगाह है और ये कहाँ स्थित है? मुंबई में स्थित है। और इसे भारत का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? इसे भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। और क्यों आखिर ऐसा कहा जाता है? तो जो भारत का सर्वाधिक व्यापार होता है इसी बंदरगाह से होता है। कहाँ से होता है? मुंबई से। और यह अन्य जो बंदरगाह हैं उनकी अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, काफ़ी ज़्यादा क्षेत्रफल में फैला हुआ है। और भारत का जो सर्वाधिक व्यापार होता है वो मुंबई बंदरगाह से होता है। और कितना होता है? तो लगभग 200 टन से अधिक का व्यापार मुंबई बंदरगाह से होता है। और ये कहाँ स्थित है? तो ये पश्चिमी तट का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। जो मुंबई बंदरगाह है ये पश्चिमी तट का sabse bada bandargaah है। और देखिए जो सर्वाधिक आयात करने वाला बंदरगाह है वो यही है आपका मुंबई बंदरगाह से सर्वाधिक आयात होता है। जो भारत का 20% व्यापार होता है वो कहाँ से होता है? तो ये आपका होता है मुंबई बंदरगाह से। तो दोस्तों ये हुआ मुंबई बंदरगाह के बारे में। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला जो है हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट है न्हावा शेवा बंदरगाह। कौन सा है हमारा? तो अगला है हमारा न्हावा शेवा बंदरगाह, जिसको, जिसका अन्य नाम क्या है? तो इसका अन्य नाम है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। ठीक है, और यह बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो यह मुंबई बंदरगाह के निकट ही स्थित है। कहाँ पर है? तो यह मुंबई बंदरगाह के निकट स्थित है। और इसका निर्माण मुंबई बंदरगाह का दबाव कम करने के लिए किया गया। आपको मैंने अभी बताया कि सबसे ज़्यादा व्यापार कहाँ से होता है? तो मुंबई बंदरगाह से होता है। तो उसके भार को कम करने के लिए क्या किया गया? न्हावा शेवा बंदरगाह का निर्माण किया गया। और यह बंदरगाह देश का सबसे आधुनिक और एवं सर्व सुविधा युक्त बंदरगाह है, यानी कि ये सभी चीज़ों से लैस है और सबसे आधुनिक है। कौन सा बंदरगाह? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। ठीक है, और यह शुष्क सामग्री के व्यापार हेतु प्रसिद्ध है। जो सूखे पदार्थ होते हैं, सूखी सामग्री होती है, उसके व्यापार के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध बंदरगाह न्हावा शेवा बंदरगाह है। चलिए अगला बंदरगाह देखते हैं। अगला है हमारा कांडला। कांडला कहाँ स्थित है? तो ये गुजरात राज्य की कच्छ की खाड़ी में स्थित ज्वारीय बंदरगाह है। कहाँ पे स्थित है? तो यह गुजरात राज्य की कच्छ की खाड़ी में स्थित ज्वारीय बंदरगाह है। कौन सा? कांडला। और जानते हैं इसके बारे में, जो इसके निकट के राज्य हैं वहाँ पे खनिज तेल, सीमेंट, रसायन, सूती वस्त्र इत्यादि उद्योगों का विकास होने से इसका महत्व है। इसका महत्व किस वजह से है? तो जो गुजरात में इसके आसपास खनिज तेल, सीमेंट, रसायन और सूती वस्त्र के उद्योग हैं, इस वजह से इसका बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। किसका? कांडला बंदरगाह का। ठीक है, और इस बंदरगाह से भारी मात्रा में कपास का सूती वस्त्र, उर्वरक, कच्चा तेल, पोटास, फास्फेट, नमक आदि का निर्यात किया जाता है, यानी कि विदेशों में यहाँ भेजा जाता है। किस बंदरगाह से? तो ये आपका कांडला बंदरगाह। चलिए अगला देखते हैं, अगला बंदरगाह कौन सा है? तो अगला है मार्मा गोवा बंदरगाह। कौन सा है अगला? मार्मा गोवा बंदरगाह। और ये कहाँ पे स्थित है? तो ये गोवा राज्य में अरब सागर के तट पर स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। कैसा बंदरगाह है? प्राकृतिक बंदरगाह है। और ये कहाँ स्थित है? तो ये गोवा राज्य में अरब सागर के तट पर स्थित है। इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है अगला न्यू मंगलौर बंदरगाह। अगला है हमारा न्यू मंगलौर बंदरगाह। और ये कहाँ स्थित है? तो ये कर्नाटक राज्य के समुद्र तट पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो कर्नाटक राज्य के समुद्र तट पर स्थित है। और इस बंदरगाह से कद्रमुख की खान से निकला लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। न्यू मंगलौर बंदरगाह से जो कद्रमुख की खान है वहाँ से जो लौह अयस्क निकलता है उसका निर्यात किया जाता है। अगला हमारा कौन सा बंदरगाह? अगला बंदरगाह है कोची बंदरगाह। कोची बंदरगाह के बारे में भी जानते हैं। तो यह कहाँ स्थित है? तो यह केरल राज्य में स्थित एक प्राकृतिक बंदरगाह है। कैसा? प्राकृतिक बंदरगाह है जिसमें बड़े जहाज भी ठहर सकते हैं। कोची कोची बंदरगाह में क्या हो सकता है? बड़े जहाज भी ठहर सकते हैं। और कोची बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट का सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह माना गया है। जो पश्चिमी तट है उसका सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह किसे माना गया है? तो कोची बंदरगाह को माना गया है। और यह बंदरगाह चाय, काफ़ी व मसालों के निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा? कोची बंदरगाह जो है ये चाय, काफ़ी व मसालों के निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, काफ़ी बार यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है हमारा कोलकाता बंदरगाह। अब कोलकाता बंदरगाह के बारे में जानते हैं। तो यह पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के किनारे स्थित एक कृत्रिम बंदरगाह है, यानी कि ये मानव द्वारा बनाया गया बंदरगाह है।
तो फिर से इसको जान लेते हैं। यह पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के किनारे स्थित एक कृत्रिम बंदरगाह है और यह पूर्वी तट का सबसे बड़ा, कहाँ का? पूर्वी तट का सबसे बड़ा तथा भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है। जो कोलकाता बंदरगाह है यह पूर्वी तट का सबसे बड़ा तथा भारत का दूसरा दूसरा जो है सबसे बड़ा बंदरगाह है। ठीक है, और कोलकाता बंदरगाह के दक्षिण में जो हल्दिया बंदरगाह है उसको विकसित किया गया है। क्या किया गया है? हल्दिया बंदरगाह को विकसित किया गया। अब हल्दिया के बारे में भी जान लेते हैं। तो जो कलकत्ता बंदरगाह के दक्षिण में हुगली नदी पर कलकत्ता के भार को कम करने हेतु बनाया गया यह तेल शोधन कारखाना भी है। ठीक है, अभी पहले मैंने आपको बताया है मुंबई, और देखिए यहाँ पे मुंबई के भार करने, भार को कम करने के लिए भी बंदरगाह बनाया गया, और यहाँ पे कोलकाता बंदरगाह के भार को कम करने के लिए कौन सा बंदरगाह बनाया गया? तो ये हल्दिया बंदरगाह आपका बनाया गया। नेक्स्ट है विशाखापट्टनम बंदरगाह। तो यह बंदरगाह पूर्वी तट पर आंध्र प्रदेश के महानगर विशाखापट्टनम में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो विशाखापट्टनम में स्थित है। और यह एक प्राकृतिक एवं गहरा बंदरगाह है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कौन सा गहरा बंदरगाह है, तो ये आपका कौन सा है? यह है आपका विशाखापट्टनम बंदरगाह। ठीक, और भारत का सबसे गहरा बंदरगाह यही है, विशाखापट्टनम बंदरगाह जो है ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। और यहाँ से जहाज़ों का निर्माण एवं मरम्मत भी की जाती है। ठीक है, और इस बंदरगाह अपने कार्यों की गुणवत्ता एवं उत्पादकता के लिए प्रसिद्ध है। जो विशाखापट्टनम बंदरगाह है ये अपने कार्यों की गुणवत्ता एवं उत्पादकता के लिए प्रसिद्ध है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं चेन्नई बंदरगाह। चेन्नई बंदरगाह के बारे में जानकारी करते हैं। तो ये भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित एक कृत्रिम बंदरगाह है। जो चेन्नई बंदरगाह वो एक कृत्रिम बंदरगाह है और कहाँ पे स्थित है? तो ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। और भारत का दूसरा सबसे बड़ा यातायात घनत्व वाला बंदरगाह भी यही है। चेन्नई बंदरगाह भारत का दूसरा सबसे बड़ा यातायात घनत्व वाला बंदरगाह है। और भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह भी चेन्नई बंदरगाह है। कौन सा है आपका? तो चेन्नई बंदरगाह भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है। ठीक, देखिए आगे क्या दिया है, एन्नौर बंदरगाह जो है, एन्नौर बंदरगाह को चेन्नई बंदरगाह का दबाव कम करने के लिए विकसित किया गया है। किस बंदरगाह को चेन्नई बंदरगाह का दबाव कम करने के लिए विकसित किया गया है? तो ये आपका है एन्नौर बंदरगाह, याद रखिएगा।
अगला देखते हैं पारादीप बंदरगाह, ठीक है। अगला है पारादीप बंदरगाह। तो ये भारत के पूर्वी तट के किनारे उड़ीसा राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है पारादीप बंदरगाह? तो ये भारत के पूर्वी तट के किनारे उड़ीसा राज्य में स्थित है, ठीक। और यह कोलकाता तथा विशाखापट्टनम बंदरगाह के लगभग बीच में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? जो कोलकाता है और विशाखापट्टनम बंदरगाह, इसके बीच में स्थित है पारादीप बंदरगाह, ठीक। और ये प्राकृतिक बंदरगाह है और इस बंदरगाह से उड़ीसा एवं बिहार के खनिजों का निर्यात किया जाता है तथा मशीनें, उर्वरक, गंधक, इंजीनियरिंग सामान आयात किए जाते हैं। पारादीप बंदरगाह से उड़ीसा एवं बिहार के जो खनिज होते हैं उनका निर्यात किया जाता है और मशीनें हैं, उर्वरक है, गंधक है, इंजीनियरिंग सामान है, इन सब का आयात किया जाता है पारादीप बंदरगाह से। अगला देखते हैं तूतीकोरन बंदरगाह। नेक्स्ट है हमारा तूतीकोरन बंदरगाह। और यह बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो ये बंदरगाह तमिलनाडु राज्य के दक्षिणी छोर पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो तमिलनाडु राज्य के दक्षिणी छोर पर स्थित है तूतीकोरन बंदरगाह। और यहाँ से नमक, मछली, सीमेंट, लिग्नाइट, तंबाकू, चावल आदि का क्या किया जाता है? निर्यात किया जाता है। और मशीनें, उर्वरक, सूती वस्त्र इत्यादि वस्तुओं का क्या किया जाता है? आयात भी किया जाता है। अगला है हमारा पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह। कौन सा अगला? पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह। तो ये कहाँ स्थित है? तो अंडमान निकोबार में। और ये 2010 में तेरहवें बंदरगाह के रूप में मान्यता प्राप्त हुआ। तो दोस्तों ये हुआ प्रमुख बंदरगाह। अब हम थोड़ा इससे रिलेटेड जो कुछ क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट उसको भी आपको बता देते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा, भारत में कितने समुद्री बंदरगाह हैं? क्वेश्चन है भारत में कितने समुद्री बंदरगाह हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? भारत में कुल कितने हैं? वर्तमान में तेरह बंदरगाह हैं जो समुद्री बंदरगाह हैं। कितने बंदरगाह हैं? तो तेरह बंदरगाह हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत का sabse bada bandargaah कौन सा है? तो न्हावा शेवा को अब जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के रूप में जाना जाता है, मैंने आपको बताया है, और यही भारत का sabse bada bandargaah है। और भारत में अगला क्वेश्चन हमारा, भारत में कितने छोटे बंदरगाह हैं? तो भारत में लगभग 200 अधिसूचित लघु बंदरगाह हैं। कितने हैं? तो लगभग 200 अधिसूचित बंदरगाह भारत में हैं। छोटे वाले जो हैं वो 200 लगभग बंदरगाह हैं। और देखिए भारत का सबसे व्यस्त बंदरगाह कौन सा है? तो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट भारत का सबसे व्यस्त कंटेनर पोर्ट है, जिसका वार्षिक यातायात कितना होता है? पाँच मिलियन टीयू है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन हमारा, भारत का सबसे युवा बंदरगाह कौन सा है? क्वेश्चन है भारत का सबसे युवा बंदरगाह कौन सा है? तो पोर्ट ब्लेयर जो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है, वो भारत का सबसे छोटा समुद्री बंदरगाह है। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत का सबसे युवा बंदरगाह कौन सा है, तो आप आंसर करेंगे पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। तो दोस्तों ये हुआ आज का वीडियो। आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों में इसको शेयर करें। धन्यवाद।